आप सभी का दिल से स्वागत है मेरे चैनल फेंटेसी ज्यान में तो इस वीडियो में मैं बात करने वाला हूँ ऐसे पांच पैट्समेन के बारे में जिनोंने 2010 से लेकर 2019 तक की दशक में सबसे ज़्यादा तभाई मचाईती ODI क्रिकेट के अंदर तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं फटावर्ट से तो नमबर 5 पर आते हैं न्यूजिलेंड के रॉस टेलर जिनोंने 145 इनिंग्स में 6428 रंस बनाये थे विद दी एवरेज ओफ 54.01 जहां पे उनका स्ट्राइक रहा था 83.56 एंड उनका हाइस स्कोर रहा था 181 फॉर नॉट आउट तो इसी के साथ हम चलते हैं नमबर 4 बैट्समन की तरफ जोकी हैं साओट एफरिका के ABD विलियर्ज जिनोंने 139 इनिंग्स में 6485 रंस बनाये थे विद दी एवरेज ओफ 64.20 जहां पर उनका स्ट्राइक रहा था 109.76 का एंड उनका हाइस स्कोर था 176 अब हम चलते हैं नमबर 3 बैट्समन की तरफ जोकी हैं साओट एफरिका के हाशिम आमला जिनोंने 157 इनिंग्स में 7265 रंस बनाये थे विद दी एवरेज ओफ 49.76 जहां पर उनका स्ट्राइक रहा था 89.11 का एंड उनका हाइस स्कोर था 159 का अब हम चलते हैं नमबर 2 बैट्समन की तरफ जोकी हैं इंडिया के रोहिच शर्मा जिनोंने 176 इनिंग्स में 8249 रंस बनाये थे विद दी एवरेज ओफ 53.56 जहां पर उनका स्ट्राइक रहा था 90.63 का एंड उनका हाइस स्कोर था 264 का अब हम चलते हैं नमबर 1 बैट्समन की तरफ जोकी हैं इंडिया के विराट कोली जिनोंने 220 इनिंग्स में 11,125 रंस बनाये थे विद दी एवरेज ओफ 60.79 जहां पर उनका स्ट्राइक रहा था 94.11 का एंड उनका हाइस स्कोर था 183 दोस्तों यहां पर मुझे एक हैराने की बाद यह लगी है कि यहां पर टॉफ 5 के अंदर एक भी इंग्लेंड या फिर ऑस्ट्रेलिया का प्लेयर मौजूद नहीं था अगर आपको यह वीडियो थोड़ी इंट्रेस्टिंग लगी हो तो प्रीस इस वीडियो को लाइक ज़रू कर देना एंड कमेंट करकर ज़रूर बताना कौनसे प्लेयर का स्टाइट आपको सबसे अच्छा लगा तो ऐसे ही इंट्रेस्टिंग स्चैट्स के लिए सब्स्राइब जरू कर लेना थैंक्यू सो मच फॉर वाचिंग दी वीडियो फिर मिलते हैं अगले वीडियो में